जिस तरह से नोटबंदी का फ़ायदा बता रहे थे और आज देश गर्त में चला गया, जी एस टी का फ़ायदा बता रहे थे, आज देश गर्त में चला गया, और उसी तरह से उनका यह किसान विरोधी बिल किसान के लिए एक बहुत ही बड़ा घातक साबित होगा। किसान को दो दो हज़ार करके साल में छः हज़ार मोदी सरकार दिए हैं, तो किसान को यह भीख नहीं चाहिए, किसान को साधन चाहिए, किसान को सस्ती बिजली चाहिए, किसान को खेत तक पंजाब के जैसे सस्ती बिजली चाहिए, ताकि किसान कर्मयोगी होते हैं, वे अपने खेत में अपना पसीना बहा करके उत्पादन करेंगे और अपना आय स्वयं सुनिश्चित करेंगे। उनके छः हज़ार से छः हज़ार के भिक्षा से किसान का परिवार चलने वाला नहीं है।
केंद्र सरकार के द्वारा अभी जो नया कृषि बिल, जिसमें दो कृषि बिल है, उसे लाया गया, उसे पास कराया गया दोनों सदनों के द्वारा, उसे लेकर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है पूरे देश में। किसानों का पक्ष हमें जानना होगा कि आखिरकार जो एक आम किसान है, जो कुछ बीघे में अपना धान रोपता है, धान की उसकी खेती होती है, उसे वो बेचता है, उससे उसका घर चलता है, परिवार चलता है, उसकी क्या स्थिति है। वैशाली जिला में हम मौजूद हैं। वैशाली जिला का ये जंदाहा प्रखंड है और उसका ये एक गाँव है और इस गाँव में हमने हम यात्रा कर रहे हैं विधानसभा का, तो हम यहाँ पर पहुँचे हैं। कुछ जी समसपुरा गांव है ये, कुछ लोग हैं यहाँ पर जो किसानी ही करते हैं, मूल रूप से ये किसान हैं और किसानी ही इनका मुख्य पेशा है। इनसे हम जानेंगे कि आखिरकार इस बिल का इतना विरोध क्यों हो रहा है। कल पटना में सड़क जाम किया गया, बिहार बंद करवाया गया, पप्पू यादव से लेकर तेजस्वी यादव तक सड़क पर उतरे थे, डाक बंगला ब्लॉक था, भाजपा कार्यालय के बाहर मारपीट भी हो गया, बहुत बवाल मचा हुआ है। भाजपा की एक केंद्रीय मंत्री ने भी इस अपने इस बिल के चलते इस्तीफा दे दिया। क्या है ये बिल, किसानों से समझेंगे हम। नमस्कार चाचा, क्या नाम हुआ आपका?
देवेंद्र है।
देवेंद्र राय।
जी।
अच्छा, किसान का बिल पता है आपको?
हाँ है।
क्या तो क्या है उस बिल में? मिनिमम सेल प्राइस की बात हो रही है, बिचौलिए को ख़त्म करने की बात कर रहे हैं नरेंद्र मोदी, सही है?
जी। नहीं, सही कैसे है, सही नहीं है, क्योंकि हम लोगों का जो माने फसल था वह न्यूनतम मूल्य में आधारित था, उसमें हम लोग बेचते थे और हम लोगों को उसको लेकर कहाँ गाँव गाँव देश देश विदेश में माने कि जो लेकर घूमेंगे दूसरे स्टेट में।
हम्म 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 कितना कितना खेत है आपका यहाँ पर?
हमारा इस जगह खेत है दो एकड़।
दो एकड़। बीघा में कितना होगा?
बीघा में अढ़ाई बीघा होगा।
अढ़ाई बीघा खेत है आपका, ठीक है। तो अढ़ाई बीघा का आप पहले जो उपजता है वो कहाँ बेचते हैं आप?
उपजता है उसमें आधा फिफ्टी परसेंट खाते हैं और फिफ्टी परसेंट बेचते हैं। उसमें पहले पैक्स में देते थे माने, अब अब पैक्स में तो मैंने मंडी में लेता था, लेकिन अब तो बात नहीं है देने।
बेचते कहाँ बेचते हैं आप अभी? हम्म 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 तो ये बिल आया है तो इसके चलते क्या बदलेगा उसमें?
उसको हम लोग विरोध करते हैं जो हम लोगों को पहले जैसा ही न्यूनतम मूल्य माने आधारित रहे, उसे हम लोगों को बेचे, पैक्स में माने खरीदे लोग, इससे हमको लोगों को लाभ मिले और हम लोगों को कहीं जाना नहीं पड़े।
हम्म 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 हम्म
यही हमारा राय है, सम्मत है।
चलिए, आपको आपका यही कहना है।
हाँ।
इसे एक और बात है कि आप दूसरे राज्य में भी जाके बेच सकते हैं, मंडी जो है वो अब ख़त्म हो जाएगा।
हाँ, तो दूसरा जाए, हम किसान आदमी हैं, हम उसको लेकर दूसरे मंडी में जाएंगे बेचने के लिए दूसरे राज्य में, तो फिर यहाँ का फसल हम फिर कैसे देखेंगे आगे का। हमारा पास माने खेती बाड़ी है, माल मवेशी है, सबको ना देखना है। तो हम धान को लेके, गेहूं के लेकर, मकई के लेकर हम दूसरे दूसरे जगह कैसे घूमते रहेंगे। इसलिए हम लोगों का जो पहले से जो मूल्य है, पहले से जो बाज़ार है, पहले से जो अथी है, उस उसी को हम सपोर्ट करते हैं, उसी को हम समर्थन समर्थन देते हैं।
उसी को सपोर्ट करते हैं, समर्थन देते हैं। ठीक है, बिचौलियों जो हैं, जो बीच में आते हैं, जो लोग जो इनका हक मार जाते हैं इन किसानों का, उनके वो ख़त्म हो जाएंगे, नरेंद्र मोदी का कहना है ऐसा। कितना सहमत है?
माननीय नरेंद्र मोदी का जो यह बिल है, यह आ, हम लोग हम लोगों के हिसाब से जो हम लोग किसान हैं, यह एकदम किसान विरोधी बिल है। अभी तक जो हम उत्पादन करते हैं तो उसका स्टॉक हम नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि अब आप स्टॉक कर सकते हैं, तो क्या होगा कि अब बिचौलिया पहले था तो बिचौलिया छोटा मोटा अमाउंट मार जाता था बीच में, लेकिन हम लोगों का फसल उत्पादन बिक जाता था। अब जो बड़ा बड़ा कारोबारी है वह हमारा फसल कम कीमत पर खरीद करके उसका स्टॉक करेगा, उसके बाद कालाबाजा बाजारी करेगा, कालाबाजारी इससे बढ़ेगी और यह जो है सो फिर वह कालाबाजारी करेगा, वह हमारा ही प्रोडक्शन फिर हम ही को जो है सो बढ़े हुए दाम में बेचेगी। तो यह आ, हम लोगों का दूसरे
इसमें जी एक एक और सवाल है कि एक और इल्ज़ाम लगाया जा रहा है सरकार पर कि बड़े घराने जो हैं, कॉरपोरेट हाउसेज जो हैं, उनको फ़ायदा पहुंचेगा इससे।
एकदम अंबानी और अडानी को यह फ़ायदा पहुंचाने के लिए आ, बिल लाया गया है। पहले रेलवे बेचा गया, एयरपोर्ट बेचा गया और कई संस्थाएं बेची गई, भारत पेट्रोलियम बेचा गया और अब जो है निजीकरण किया गया तो बेचा ही गया।
बेचा गया कि निजीकरण?
और अब जो है सो किसान के ज़मीनों पर उनकी नज़र है और वे जो उनके पूंजीपति मित्र हैं उसको किसान का ज़मीन दे देना चाहते हैं। किसान को पूंजीपति जो उनके दोस्त हैं अंबानी और अडानी, उसका गुलाम बना देना चाहते हैं।
बिहार में चुनाव है, तारीखों का ऐलान कर दिया गया आयोग के द्वारा, मुख्य निर्वाचन आयोग जो है, असर पड़ेगा इसका विधानसभा चुनाव पर?
विधानसभा चुनाव पर असर पड़ेगा। इस बार जो विधानसभा चुनाव में वोट पड़ेगा वह बेरोजगार युवा वोट करेंगे अपने रोजगार के लिए, किसान वोट करेंगे। किसान को दो दो हज़ार करके साल में छः हज़ार मोदी सरकार दिए हैं, तो किसान को यह भीख नहीं चाहिए, किसान को साधन चाहिए, किसान को सस्ती बिजली चाहिए, किसान को खेत तक पंजाब के जैसे सस्ती बिजली चाहिए, ताकि किसान कर्मयोगी होते हैं, वे अपने खेत में अपना पसीना बहा करके उत्पादन करेंगे और अपना आय स्वयं सुनिश्चित करेंगे। उनके छः हज़ार से छः हज़ार के भिक्षा से किसान का परिवार चलने वाला नहीं है।
तो मतलब इस बिल का पूरी तरह विरोध है, इस जो नया विधेयक आया है।
पूरा विरोध करते हैं हम लोग
ठीक है, एक और बात इस बिल में कहा गया है, बिल में इस बात का भी चर्चा है कि जो मंडी है, स्टॉक होता है जो, वो अब ख़त्म हो जाएगा और आप सीधे तरीके से मतलब किसान और जो खरीदार हैं इनके बीच जो संबंध है वो और प्रगाढ़ होगा, मजबूत होगा।
एकदम।
तो ये तो पॉजिटिव साइन है ना कि जो बिचौलिए हैं, चाहे जो स्टॉक होता था पहले, जो कालाबाजारी का एक जड़ बनता था, वो अब ख़त्म हो जाएगा
जो जैसे बिचौलिया जो था, जैसे यह बढ़ेगा। जैसे नरेंद्र मोदी, माननीय नरेंद्र मोदी का सरकार जो है, जिस तरह से नोटबंदी का फ़ायदा बता रहे थे और आज देश गर्त में चला गया, जी एस टी का फ़ायदा बता रहे थे, आज देश गर्त में चला गया, और उसी तरह से उनका यह किसान विरोधी बिल किसान के लिए एक बहुत ही बड़ा घातक साबित होगा।
और इसका असर चुनाव पर भी पड़ेगा,
इसका असर चुनाव पर पूरा पूरा पड़ेगा। इस बार का विधानसभा, बिहार विधानसभा का चुनाव, युवा बेरोजगार जो हैं वे काफ़ी गुस्से में हैं, वे वोट का चोट मारेंगे, किसान वोट का चोट मारेंगे। जो छोटे उद्यमी हैं, जो इस कोरोना काल में जिसको असहाय छोड़ दिया सरकार ने, वे अपना वोट करेंगे और इस बार सत्ता परिवर्तन करेंगे बिहार में।
करेंगे बिहार में। तो ये किसान हैं और मेरे पीछे ये आप खेत देख रहे हैं, लहलहाता हुआ खेत है। ये खून और पसीने से धान उपजाया जाता है, गेहूं उपजाया जाता है। वही गेहूं और धान जिसे हम खाते हैं, जिसे आप पटना के होटल मौर्य में बैठकर भी खाते होंगे, दिल्ली के कनॉट प्लेस में, दुनिया के किसी भी हिस्से में जो अनाज आप खाते हैं वो अनाज ये किसान ही उपजाते हैं और इन किसानों के खिलाफ में बिल लाया गया है, ऐसा किसान कह रहे हैं। वैशाली जिला में मैं मौजूद हूँ। आपने देखा ये रिपोर्ट, कैसा लगा आपको? आपकी क्या प्रतिक्रिया है जो किसान बिल लाया गया है केंद्र सरकार के द्वारा, इसे अब कानून बनाया गया है? आप हमारे कमेंट बॉक्स में।